दोस्तों स्वागत है अब सभी का एक बार फिर से एक नए टॉपिक के साथ में दोस्तों आज हम बात करेंगे चेक सीट के बारे में जो 7 quality टूल्स है उसमें जो हमारा first है पॉयंट यहां पर चेकषीट है, ठीक है तो चेकषीट क्या होता है। और इसको हम Use क्यों करते हैं, इसको किस प्राकश से यूज किया रिता है और इसके क्या फाइद्य है, Use हम क्यों करते हैं। तो चेकषीट जो है एक Simple Document है जो की हमें डाटा को collect करने में help करता है यानि कि real time में जो data है को हम collect कर सकते हैं जहां पर data यानि कि generate होता है उसी location पर ठीक है तो यह इसके आद में इसका परफच क्या है check sheet का तो इसमें क्या है कि जो हमारा check sheet होता है यानि कि में हमारा जो events है वो किस तरीके से हमारा happen हो रहा है यानि कि किस प्रकाश से जो भी हमारा चीजें हैं किस प्रकाश से आपनिंग हो रही है making information collection easy from data यानि कि इससे हम जो है आसानी से data को collect कर सकते हैं तो इसमें होता क्या है कि जिससे कि हमारा check sheet है तो चेक सीट में क्या है आसानी से information जो है collect कर सकते हैं ठीक है यानिकि हमारा जो information collection है वो बहुत ही easy रहता है एक तरीके से paper tools है ठीक है it is used for data collection यानिकि ये जो help for करता है data वो collect करने के लिए physically confirmation of defect and defective यानिकि ये जो हमारा defective और defect रहते हैं उनको यानिकि फिचकल ये confirmation करता है और ये जो हम हम इसको future reference के लिए document लिए भी उचका सकते हैं जैसे कि हमने मालो सब्सक्राइब हमारा चेक सीट है अभी हमारा जो भी product online चल रहा है याई मसीन पर बन रहा है तो हमारे पास में अगर चेक सीट रहेगी तो हम उसमें यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं इमेज में product का नाम लिखा हुआ है name of date recorder ठीक है name of तो हमें आप operator का नाम लिख सकते हैं यह अभी location कौन सा है machine का यह निक machine number one date जो भी date रहेगा वो date डाल सकते हैं इसके वाद हमने यहाँ पर defect को जैसे नाम दे दिया सब्सक्राइब हमारे यहाँ पर defect one two three four five six seven eight nine ten तक defect दिये गए हैं और इधर हमने Sunday Monday Tuesday आने किया या फिर हम इसको डेट वाइज भी कर सकते हैं एक दो तीन इस तरीके से मंतली हम तीस तक का डेट बना सकते हैं अभी हमें defect one जैसे की मालो हमारा injection mold product है उसमें आपकी आते हैं स्रिंग के जाता है तो इस तरीके बहुत सारे जो defect आते हैं उनमें हम यहाँ पर one से लेकर टें तर जो डिफेक्ट दिया उसमें यहाँ पर नाम दे सकते हैं और इसके बाद में जहां मसीन पर जाएंगे तो हम जो भी defect होंगे जैसे मालो सब्सक्राइब हम मसीन पर अगर हम मालो फ्यूचर में कभी देखना है कि हमारा पंद्रय तारी को कौन सा प्रोडक्ट रर्निंग था और उसमें कितना डिफेक्ट आया था बरन मार कितने तीस थे स्रिंकिस कितने थे तो यहाँ निक हमारा यह डॉकुमेंट बन जाएगा जो हमें फ्यूचर में कभी भी रिबेरेंस के तौर पर काम में आएगा धुश्य गैसारा इंभी जैसे चेकसीट है यह से मारो हमारा चैनल करने से पहले हमें क्या-क्या duiche करना है तो उस तरीके से पहले हम शक् interpreted कर लिया कि हमारा मसी इस टेã deception करने से पहले हमें कि हमारा जो बेर्ल है वो clean होना चाहिए ठीक है इसके आद में हमारा hopper है उसको हमें सबसे पहले खाली करना है machine को cleaning करना oil वगारा फिरी होना चाहिए इस तरीके से हम उसको point wise लेख सकते हैं और हम उसको यह टिक कर सकते हैं जो भी हमारी चीज़ें कोई भी चीज़ें से छूटेंगी नहीं अगर हमारे पास में चेक सीट रहेगी और वह हमारे future के रिट्रेंस के लिए भी काम में आएगी तो चेक सीट का जो परपज है चेक सीट क्या होता है चेक सीट जो है एक paper tools है एक तरीके tools है जो generally जो हमें data को collect करने के लिए जहां पे हमारा product बन रहा है उसी location पर उसी time में यह help करता है यानि की data को collect करने के लिए इससे कि हमारा जो information रहता है collection रहता है वो easy हो जाता है अब कि मारलो मारे पास हम कोई check sheet नहीं और और मसीन पर जाने के बाद में हमें क्या है कि हम कुछ point हो सकते हैं कि भूल जा praying Yak कोई भी नया काम करने कि लिए आयेगा तो कोई सकता है कुछ point पॉइंट मिस करखो अगर मारे हाद में check sheet है तो इससे भारी बारी झाल झाल